2023 की विदाई और 2024 में स्वागत है आपका। नमस्कार, मैं हूं Amrit Upadhyay. UPSC की परीक्षा में करंट में चल रही खबरों का विशेष महत्व होता है। परीक्षा से पहले एक साल की खबरें सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण होती हैं। इसीलिए मई 2024 में होने वाली UPSC की प्रारंभिक परीक्षा को ध्यान में रखते हुए हम आज पेश कर रहे हैं साल भर की राजव्यवस्था से जुड़ी कुछ अहम खबरें। यहां हम खबर को सिर्फ रेफरेंस के लिए इस्तेमाल करेंगे, जिससे आपको खबर की भी जानकारी हो सके, साथ ही उससे जुड़े संवैधानिक प्रावधानों से भी आप रूबरू हो सके। आइए शुरू करते हैं। 2023 की शुरुआत में ही सुप्रीम कोर्ट ने सरकार के 2016 में लिए गए एक निर्णय को सही करार दिया। ये फैसला कोर्ट की संवैधानिक पीठ ने सुनाया। दरअसल 8 नवंबर 2016 को रात 8 बजे सरकार ने एक फैसला सुनाया था। ये फैसला Demonetization यानी विमुद्रीकरण या नोटबंदी का फैसला था। इसमें 1000 और 500 रुपए के नोटों को चलन से बाहर कर दिया गया था। सुप्रीम कोर्ट ने नोटबंदी को चुनौती देने वाली तकरीबन 58 याचिकाओं पर फैसला सुनाया था। कोर्ट के मुताबिक आर्थिक मामलों से जुड़े फैसलों को पलटा नहीं जा सकता। ये फैसला 5 जजों की संवैधानिक पीठ ने सुनाया। 4-1 के बहुमत से आए सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले पर जस्टिस BV Nagarathna ने असहमति जाहिर की थी। वहीं justice S Abdul Nazeer, BR Gavai, AS Bopanna और V Rama Subramaniam ने सहमति जाहिर की। अब एक सवाल जो आपके जहन में आया होगा कि विमुद्रीकरण क्या होता है। विमुद्रीकरण की प्रक्रिया में किसी मौद्रिक इकाई की वैध स्वीकृति को खत्म कर दिया जाता है। इसमें आधिकारिक मुद्रा में परिवर्तन किया जाता है। जो करेंसी चलन में होती है उसके स्थान पर नई करेंसी शुरू की जाती है। अब सवाल उठता है कि इतनी पेचीदा प्रक्रिया को सरकारें क्यों अपनाती हैं। दरअसल इसका प्रयोग सरकारें जाली मुद्रा, आतंकवाद की फंडिंग और टैक्स फ्रॉड को रोकने के मकसद से करती हैं। साल 2016 में भारत में तीसरी बार विमुद्रीकरण किया गया। इससे पहले साल 1946 में और 1978 में सरकार ये प्रक्रिया अपना चुकी थी। सरकार को ये करने की शक्ति मिलती है RBI act 1934 की धारा 26(2) से। ये धारा केंद्र सरकार को बैंक नोट की किसी सीरीज को डीमोनेटाइज करने की शक्ति देती है। चलिए आगे बढ़ें। जनवरी 2023 में ही सरकार का कानून मंत्रालय इमेज बिल्डिंग के मकसद से एक निर्णय लेता है। मंत्रालय रूल ऑफ लॉ इंडेक्स में भारत की रैंकिंग में सुधार के लिए एक समिति का गठन करता है। यह समिति 23 मंत्रालयों और विभागों के साथ मिलकर काम करेगी। रैंकिंग में सुधार के मकसद से सरकार ने एक private agency Market Excel Data Matrix Private Limited को भी हायर किया है।
दरअसल World Justice Project rule of law index जारी करता है। साल 2008 से जारी किए जा रहे इस इंडेक्स के जरिए समाज में सकारात्मक बदलाव लाने की कोशिश की जाती है। इंडेक्स के मुताबिक कानून के शासन और समाज में अर्थव्यवस्था, शिक्षा और सुरक्षा के बीच सकारात्मक संबंध होता है। कानून का शासन भ्रष्टाचार और गरीबी को मिटाने में मददगार है। यह लोगों को गरीबी, बीमारी और अन्याय से सुरक्षा मुहैया कराता है। साल 2023 में जारी रूल ऑफ लॉ इंडेक्स में 142 देशों को शामिल किया गया था। भारत को इसमें 79वीं रैंक हासिल हुई थी। पहली रैंक डेनमार्क को तो आखिरी पायदान पर वेनेजुएला काबिज रहा था। इंडेक्स में 8 कारक, कंस्ट्रेंट्स ऑन गवर्नमेंट पावर्स, भ्रष्टाचार की अनुपस्थिति, ओपन गवर्नमेंट, आधारभूत अधिकार, ऑर्डर एंड सिक्योरिटी, खुली सरकार, सिविल जस्टिस, क्रिमिनल जस्टिस को शामिल किया जाता है। रूल ऑफ लॉ इंडेक्स किसके द्वारा जारी किया जाता है, इस पर UPSC साल 2018 में सवाल पूछ चुकी है। अगली खबर देखें, 2023 में आगे बढ़ने पर यूजीसी यानी यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन ने फॉरेन यूनिवर्सिटीज को लेकर कुछ गाइडलाइंस जारी की थी। दरअसल यूजीसी ने setting up and operation of campuses of foreign higher educational institutions in India नाम से एक ड्राफ्ट पेपर जारी किया था। इसके मुताबिक फॉरेन यूनिवर्सिटीज को भारत में कैंपस का गठन करने के लिए यूजीसी की अनुमति लेनी होगी। शुरुआत में ये परमिशन 10 सालों के लिए दी जाएगी। इन यूनिवर्सिटीज को भारत के कैंपस में भी शिक्षा की गुणवत्ता मेन कैंपस के बराबर ही रखनी होगी। इन यूनिवर्सिटीज में फंड्स का मूवमेंट फेमा यानी फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट के प्रावधानों के मुताबिक ही होगा। एक सवाल उठ सकता है कि ये फैसला यूजीसी ने ही क्यों लिया। दरअसल आज़ादी के बाद साल 1948 में डॉक्टर एस राधाकृष्णन की अध्यक्षता में यूनिवर्सिटी एजुकेशन कमीशन का गठन किया गया था। इसमें यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन को यूनाइटेड किंगडम के मॉडल पर गठित करने की बात कही गई थी। 28 दिसंबर 1953 को मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के द्वारा यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन का शुभारंभ किया गया। हालांकि आधिकारिक तौर पर इसका गठन नवंबर 1956 में संसद के एक एक्ट के द्वारा एक सांविधिक संस्था के तौर पर किया गया। इसका मकसद उच्च शिक्षा में गुणवत्ता वाली शिक्षा को बढ़ावा देना है। इसके बाद एक खबर यूसीसी यानी यूनिफॉर्म सिविल कोड के हवाले से आई। यूसीसी साल भर खबरों में रहा, इनफैक्ट लंबे वक्त से चर्चा में है। सुप्रीम कोर्ट ने उत्तराखंड और गुजरात के यूसीसी यानी यूनिफॉर्म सिविल कोड पर बने पैनल्स को मंजूरी दी थी। दरअसल इन राज्यों ने यूसीसी को लागू करने के लिए समिति गठित की थी। इसके खिलाफ पीआईएल दायर की गई। कोर्ट ने पीआईएल को खारिज करते हुए समिति को हरी झंडी दे दी। उत्तराखंड सरकार की समिति ने यूसीसी को लागू करने का ड्राफ्ट भी तैयार कर लिया है। कोर्ट का मानना था कि राज्यों ने समिति का गठन अनुच्छेद 162 के तहत मिली शक्तियों से किया है। यह संविधान के मुताबिक है, इसे खारिज नहीं किया जा सकता। अनुच्छेद 162 क्या कहता है? अनुच्छेद 162 कहता है कि इस संविधान के उपबंधों के अधीन रहते हुए किसी राज्य की कार्यपालिका शक्ति का विस्तार उन विषयों पर होगा जिनके संबंध में उस राज्य के विधानमंडल को विधि बनाने की शक्ति है।
गौरतलब है कि शादी, तलाक और विरासत के मामले संविधान की समवर्ती सूची में हैं, जिस पर कानून बनाने का अधिकार राज्यों के पास भी है। अक्सर खबरों में रहने वाले यूसीसी के बारे में संविधान क्या कहता है? संविधान में राज्य के नीति निदेशक तत्व के अनुच्छेद 44 में भारत के समस्त राज्य क्षेत्र में नागरिकों के लिए एक यूनिफॉर्म सिविल कोड के लिए प्रयास करने की बात की गई है। यूनिफॉर्म सिविल कोड से मतलब है भारत के लिए एक कानून होगा जो सभी धार्मिक समुदायों के विवाह, तलाक, गोद लेने और विरासत जैसे मामलों पर लागू होगा। यूसीसी को संविधान के नीति निर्देशक तत्वों में शामिल किया गया है, इसलिए ये केवल गाइडलाइंस है, इसे लागू करना बाध्यकारी नहीं है। संविधान सभा की बहसों में यूसीसी पर अच्छी खासी चर्चा की गई थी। हालांकि इन बहसों में जेंडर जस्टिस जैसे मुद्दों को शामिल नहीं किया गया था। डॉक्टर अंबेडकर का कहना था कि यूसीसी की जरूरत है, लेकिन अभी के लिए इसे वॉलंटरी रखा जाना चाहिए। वहीं अल्लादी कृष्णास्वामी यूसीसी को लागू करने के पक्ष में थे। इस मामले में न्यायपालिका ने भी कई मामलों में अपनी राय व्यक्त की है। मसलन शाहबानो केस में सुप्रीम कोर्ट ने राष्ट्रीय एकीकरण के लिए कॉमन सिविल कोड को जरूरी बताया था। फिर खबरों में आया केरल का कोल्लम जिला। दरअसल कोल्लम देश का पहला संविधान साक्षर जिला बन गया था। कोल्लम में कॉन्स्टिट्यूशन लिटरेसी कैंपेन चलाया गया था। केरल को भारत के सबसे साक्षर राज्य का दर्जा भी हासिल है। जनगणना 2011 के मुताबिक केरल में साक्षरता दर 93.91% है। केरल की ही पुल्लमपारा पंचायत को 100% डिजिटल साक्षर पंचायत का दर्जा मिला है। यहाँ ध्यान देने वाली बात है कि भारत का सबसे साक्षर जिला केरल का नहीं बल्कि मिजोरम का है। मिजोरम का सरचिप जिला भारत का सबसे साक्षर जिला है। वहीं मध्य प्रदेश का अलीराजपुर भारत का सबसे कम साक्षर जिला है। जनगणना 2011 के मुताबिक राष्ट्रीय स्तर पर साक्षरता दर 74.04%, वहीं पुरुषों की साक्षरता दर 82.14% और महिलाओं की 65.46% है। ये डेटा मेंस में आंसर लिखते वक्त या प्रीलिम्स एग्जाम में भी पूछा जा सकता है। क्या आपको मालूम है कि भारत में एक साक्षर व्यक्ति किसे माना जाता है? जनगणना 2011 के मुताबिक 7 साल से ज्यादा उम्र का कोई भी व्यक्ति जो किसी एक भाषा में पढ़ने लिखने में सक्षम है उसे साक्षर मानते हैं। अगली खबर की शुरुआत हबीब जालिब की इन पंक्तियों से करते हैं। तुमसे पहले वो जो एक शख्स यहां तख्त नशीं था, उसको भी अपने खुदा होने पर इतना ही यकीन था। हैदराबाद के आखिरी निजाम मुकर्रम जाह बहादुर का निधन हो गया था। वे पिछले एक दशक से तुर्की में रह रहे थे। उनकी अंतिम इच्छा के मुताबिक उन्हें हैदराबाद में ही सुपुर्दे खाक किया गया। गौरतलब है कि हैदराबाद के निजामों की गिनती दुनिया के सबसे अमीर व्यक्तियों में होती थी।
टाइम मैगजीन ने 1937 में उन्हें मैगजीन के कवर पर जगह देते हुए दुनिया का सबसे अमीर व्यक्ति करार दिया था। हैदराबाद के निजामों के पास दुनिया का सबसे बड़ा 282 कैरेट का जैकब हीरा था, जिसे वो पेपर वेट की तरह इस्तेमाल करते थे। दक्कन के पठार में फैली हैदराबाद रियासत का गठन साल 1724 में निजामुल मुल्क आसफ जाह ने किया था। साल 1798 में ब्रिटिश सरकार की सहायक संधि सबसे पहले हैदराबाद के निजामों ने ही स्वीकार की थी। आज़ादी के समय हैदराबाद भारत की सबसे बड़ी रियासत थी। चारों तरफ जमीन से घिरी इस रियासत के पास समुद्र की पहुंच नहीं थी। हैदराबाद के निजाम खुद को भारत में न मिलाकर आज़ाद रहना चाहते थे। उनकी तकरीबन 85% प्रजा हिंदू थी। सरदार वल्लभ भाई पटेल स्वतंत्र हैदराबाद को भारत के लिए अल्सर की तरह देख रहे थे। नवंबर 1947 में भारत सरकार ने हैदराबाद के साथ एक संधि पर हस्ताक्षर किए। इसके प्रावधानों के मुताबिक जब तक वार्ता जारी रहेगी, निजाम अपनी रियासत में प्रतिनिधि मूलक सरकार पेश करेंगे, जिससे बाद में भारत में विलय आसान रहेगा। लेकिन हैदराबाद में रजाकारों के विकास ने भारत सरकार को ऑपरेशन पोलो चलाना पड़ा। ऑपरेशन पोलो को ऑपरेशन कैटरपिलर भी कहा जाता है। 13 सितंबर 1948 को ऑपरेशन पोलो के तहत भारतीय सेना हैदराबाद में अंदर प्रवेश कर गई। 5 दिन चले इस ऑपरेशन से भारतीय सेना के सामने निजाम ने समर्पण कर दिया। इस तरह हैदराबाद रियासत भारत का हिस्सा बन गई थी। अगली खबर गवर्नर से जुड़ी। गवर्नर यानी कि राज्यपाल, ये पद अपने गठन से लेकर आज तक विवादों में ही है। 2023 में भी तमिलनाडु, दिल्ली, केरल, पंजाब, पश्चिम बंगाल और महाराष्ट्र में राज्यपाल के पद को लेकर विवाद बना रहा। किसी राज्य में राज्यपाल बिल को मंजूरी नहीं दे रहे हैं तो कहीं पर राजनीतिक कॉन्फ्रेंस को संबोधित कर रहे थे। किसी राज्य का आरोप है कि राज्यपाल पद को मिली शक्तियों से आगे जाकर काम कर रहे हैं। सबसे पहले संविधान में राज्यपाल की स्थिति को देख लेते हैं। संविधान के अनुच्छेद 153 में राज्यों के लिए राज्यपाल का प्रावधान किया गया है। संविधान के अनुच्छेद 155 के मुताबिक राज्यपाल को राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्त किया जाता है। राज्यपाल राज्य में केंद्र सरकार के प्रतिनिधि के तौर पर काम करता है। हालांकि साल 1979 में सुप्रीम कोर्ट ने साफ किया था कि राज्यपाल का पद केंद्र सरकार के तहत रोजगार नहीं है, यह एक स्वतंत्र संवैधानिक पद है। अनुच्छेद 156 के मुताबिक राज्यपाल का कार्यकाल 5 सालों के लिए होता है। हालांकि वह राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद धारण करता है। मतलब ये कि राज्यपाल के पास कार्यकाल की सुरक्षा नहीं होती, उसे राष्ट्रपति द्वारा कभी भी पद से हटाया जा सकता है। अनुच्छेद 157 में राज्यपाल के पद की योग्यता का प्रावधान है। राज्यपाल के पद के लिए भारत का नागरिक होना चाहिए, 35 साल की उम्र पूरी होनी चाहिए। इसके अलावा राज्यपाल के पद के लिए कोई योग्यता निर्धारित नहीं है, लेकिन राज्यपाल की नियुक्ति के समय सरकारिया आयोग की सिफारिशों का ध्यान रखा जाता है। जैसे राज्यपाल की नियुक्ति जिस राज्य में की जा रही है वह व्यक्ति उस राज्य से संबंधित न हो, जिससे वह स्थानीय राजनीति से आजाद रह सके, स्वतंत्र रह सके। इसके अलावा राज्यपाल की नियुक्ति के वक्त राष्ट्रपति संबंधित राज्य के मुख्यमंत्री से मशविरा करते हैं, राय लेते हैं, जिससे राज्य का प्रशासन आसानी से हो सके।
गौरतलब है कि मुख्यमंत्री राज्य में चुनी हुई सरकार से आते हैं, राज्यपाल केंद्र के प्रतिनिधि के तौर पर काम करते हैं। ऐसे में जिन राज्यों में मुख्यमंत्री केंद्र सरकार से अलग पार्टी के होते हैं, वहां दोनों के बीच विवाद ज्यादा देखने को मिलता है। हालांकि शमशेर सिंह बनाम पंजाब राज्य मामले में सुप्रीम कोर्ट ने साफ किया कि राज्यपाल को लगभग सभी शक्तियों का प्रयोग मुख्यमंत्री की सलाह पर करना है, न कि समानांतर सरकार चलानी है। विशेषज्ञों के मुताबिक संविधान के अनुच्छेद 157 के प्रावधानों को रिवाइज किए जाने की जरूरत है, जिससे राज्यपाल के पद के लिए कोई क्राइटेरिया फिक्स किया जा सके। वर्तमान में किसी एक राज्य में पार्टी के लिए पॉलिटिकल कैंपेनिंग करने वाला व्यक्ति दूसरे राज्य के लिए राज्यपाल नियुक्त कर दिया जाता है। ये प्रैक्टिस किसी पद की स्वतंत्रता को सीमित करती है। आपको बता दें कि आमतौर पर किसी राज्य के लिए एक ही राज्यपाल होता है। हालांकि 7वें संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा एक ही व्यक्ति को दो या ज्यादा राज्यों का राज्यपाल नियुक्त किया जा सकता है। इसके बाद खबर आई चार्जशीट्स को लेकर। सुप्रीम कोर्ट ने चार्जशीट्स को लेकर एक बड़ा बयान दिया। कोर्ट के मुताबिक चार्जशीट्स पब्लिक डॉक्यूमेंट्स नहीं होती, इनका फ्री पब्लिक एक्सेस सीआरपीसी के प्रावधानों का उल्लंघन करता है। साथ ही दोषी, पीड़ित और जांच एजेंसियों के अधिकार भी कॉम्प्रोमाइज हो जाते हैं। दरअसल चार्जशीट सीआरपीसी की धारा 173 में परिभाषित है। ये फाइनल रिपोर्ट होती है जिसे पुलिस ऑफिसर या जांच एजेंसियों द्वारा किसी मामले की पूरी जांच के बाद तैयार किया जाता है। चार्जशीट तैयार होने के बाद संबंधित पुलिस स्टेशन का ऑफिसर इंचार्ज इसे मजिस्ट्रेट को भेजता है। मजिस्ट्रेट के पास चार्जशीट में दर्ज अपराधों पर नोटिस लेने की शक्ति होती है। चार्जशीट में मामले से जुड़ी हर छोटी से छोटी जरूरी सूचना दर्ज की जाती है, जैसे कब अरेस्ट किया गया, कस्टडी में कब लिया गया, किए गए अपराध और लिए गए एक्शन से जुड़े सभी सवालों के जवाब चार्जशीट में होते हैं। चार्जशीट को दोषी के खिलाफ 60 से 90 दिनों के भीतर दायर करना जरूरी है। प्रेस्क्राइब्ड समय सीमा के भीतर चार्जशीट दायर न होने पर दोषी को जमानत मिल सकती है। आपको बता दें, एफआईआर और चार्जशीट दो अलग अलग रिपोर्ट्स होती हैं। एफआईआर किसी मामले में लिखी गई पहली रिपोर्ट होती है, वहीं चार्जशीट को पूरी मामले की जांच के बाद दायर किया जाता है। एफआईआर का जिक्र आईपीसी या सीआरपीसी के बजाय पुलिस रूल्स में किया गया है। 25 जनवरी के दिन मनाया गया राष्ट्रीय मतदाता दिवस। साल 2023 में मनाए जा रहे 13वें मतदाता दिवस की theme nothing like voting, I vote for sure रखी गई थी। राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाने की शुरुआत साल 2011 से की गई थी। इसका मकसद देश के मतदाताओं में चुनाव के बारे में जागरूकता को बढ़ावा देना था। इसे चुनाव आयोग के स्थापना दिवस के तौर पर मनाया जाता है। संविधान के अनुच्छेद 324 में वर्णित चुनाव आयोग एक स्थायी संवैधानिक संस्था है। इसका गठन कब हुआ था? इसका गठन हुआ था 25 जनवरी 1950 को। इसीलिए राष्ट्रीय मतदाता दिवस 25 जनवरी को मनाते हैं। यह भारत में चुनावों के लिए जिम्मेदार है। यह संस्था लोकसभा, राज्यसभा, स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबलीज और राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के चुनाव आयोजित कराती है और जिन राज्यों में विधान परिषद हैं वहां भी ये चुनाव कराती है। शुरुआत में चुनाव आयोग केवल एक मुख्य चुनाव आयुक्त से मिलकर बना था। वर्तमान में यह संस्था एक मुख्य चुनाव आयुक्त और दो चुनाव आयुक्तों के साथ काम करती है। 16 अक्टूबर 1989 को पहली बार दो अतिरिक्त चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति की गई थी। हालांकि इनका कार्यकाल 1 जनवरी 1990 तक ही रहा। 1 अक्टूबर 1993 को एक बार फिर से दो चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति की गई। इसके बाद से अब तक चुनाव आयोग बहुसदस्यीय संस्था के तौर पर काम कर रहा है। चुनाव आयोग को संविधान में सलाहकारी और अर्धन्यायिक काम सौंपे गए हैं। इसके निर्णयों को हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी जा सकती है। इसके कार्यों की बात करें तो निर्वाचक नामावली तैयार करना यानी वोटर लिस्ट बनाना और मतदाताओं को रजिस्टर्ड करना, पंजीकृत करना इसके मुख्य काम है। निर्वाचन की तिथि और समय सारणी निर्धारित करना और नामांकन पत्रों का परीक्षण करना, राजनीतिक दलों को मान्यता प्रदान करना, निर्वाचन चिन्ह आवंटित करना, इसके अलावा राजनीतिक दलों को मान्यता प्रदान करने और चुनाव चिन्ह देने के मामले में हुए किसी विवाद के समाधान के लिए न्यायालय की तरह काम करना भी चुनाव आयोग के कामों में शामिल है। इस साल चुनाव आयोग एक और वजह से चर्चा में रहा। दरअसल सरकार the chief election commissioner and other election commissioners appointment conditions of service and term of office bill 2023 लेकर आई, जिसे संसद से पारित कर दिया गया है। इसमें सबसे अहम फेरबदल मुख्य चुनाव आयुक्त, चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति को लेकर किया गया। बिल के मुताबिक इनकी नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा एक समिति की सिफारिश पर की जाएगी। इस समिति में प्रधानमंत्री, एक केंद्रीय कैबिनेट मंत्री और लोकसभा में विपक्ष के नेता, और अगर विपक्ष के नेता मौजूद नहीं है तो सबसे बड़े विपक्षी दल के नेता शामिल होंगे। हाल ही में आपने एक खबर सुनी होगी कि भारत में गणतंत्र दिवस के मुख्य अतिथि के तौर पर फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रो शामिल होंगे। गणतंत्र दिवस 26 जनवरी को मनाया जाता है, आपको पता ही है। दरअसल साल 1950 में भारत शासन अधिनियम 1935 के स्थान पर भारत का संविधान लागू हुआ था। भारत एक गणतंत्र बना था। आप जानते हैं कि भारत लंबे वक्त तक ब्रिटिश सत्ता के अधीन रहा है। बड़े और लंबे संघर्ष के बाद भारत को आज़ादी मिली। आज़ादी से जुड़े कुछ अहम दिन हर भारतीय के लिए बहुत अहमियत रखते हैं। इनमें 26 जनवरी और 15 अगस्त का खासा महत्व है। हम इन दोनों दिनों में तिरंगे झंडे के साथ होने वाली रीति रिवाजों के फर्क पर बात करने वाले हैं। 26 जनवरी के दिन राष्ट्रपति तिरंगे झंडे को फ्लैग अनफर्ल करते हैं यानी फहराते हैं। वहीं 15 अगस्त को मनाए जाने वाले स्वतंत्रता दिवस पर फ्लैग होस्टिंग यानी ध्वजारोहण किया जाता है। इन दोनों ही दिनों में आज़ादी के मौके पर, स्वतंत्रता दिवस के मौके पर प्रधानमंत्री लाल किले की प्राचीर से राष्ट्र को संबोधित करते हैं। साथ ही तिरंगे को खंभे के एकदम नीचे सिरे पर बांधा जाता है। प्रधानमंत्री रस्सी के जरिए तिरंगे को ऊपर खींच कर लाते हैं। ये पूरी प्रक्रिया ध्वजारोहण कहलाती है। वहीं गणतंत्र दिवस के मौके पर तिरंगे झंडे को खंभे के ऊपरी सिरे पर ही बांधा जाता है। इसे राष्ट्रपति द्वारा बिना ऊपर खींचे अनफर्ल किया जाता है, फहराया जाता है। स्वतंत्रता दिवस का दिन भारत के नए राष्ट्र के तौर पर जन्म लेने का दिन है। उस दिन देश औपनिवेशिक सत्ता से आजाद हुआ था। ब्रिटिश जैक को नीचे करके भारतीय झंडे का ध्वजारोहण किया गया था। 15 अगस्त 1947 को भारत आजाद था, लेकिन वर्तमान राष्ट्रपति का पद नहीं था। राष्ट्रपति के पद के बराबर गवर्नर जनरल के पद पर लॉर्ड माउंटबेटन थे, जो कि औपनिवेशिक सत्ता का प्रतीक थे। इसलिए राष्ट्रध्वज को स्वतंत्र भारत के पहले प्रधानमंत्री ने ही होस्ट किया। 26 जनवरी 1950 को देश स्वतंत्र था। भारत का संविधान एक स्वतंत्र देश की संविधान सभा ने अपनाया था, इसलिए दोनों दिनों में राष्ट्रध्वज के रीति रिवाजों में फर्क देखने को मिलता है। आपको बता दें कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद 51AA में संविधान का पालन, उसके आदर्शों, संस्थाओं, राष्ट्रध्वज और राष्ट्रगान का आदर करने की बात कही गई है। चलिए आगे बढ़ें। आप मिलेनियल्स हों या जेनजी, 12वीं के बाद करियर ऑप्शन में दो प्रोफेशन के बारे में जरूर सोचा होगा, डॉक्टर या फिर इंजीनियर। लंबे वक्त तक इंजीनियरिंग कर लो, उसके बाद सब सेट है जैसी कहावतें प्रचलित रही हैं। लेकिन 2008-9 की मंदी के बाद सबसे बुरा हाल जिस कोर्स का हुआ है वो है इंजीनियरिंग। 2023 में शिक्षा मंत्रालय द्वारा जारी ऑल इंडिया एजुकेशन सर्वे ने भी इस बात को पुख्ता किया। इसके मुताबिक इंजीनियरिंग देश में एकमात्र ऐसा अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम है जिसमें स्टूडेंट्स के एनरोलमेंट में कमी देखी गई है। इंजीनियरिंग के बीटेक और बीई प्रोग्राम्स में 2016-17 के मुकाबले 10% की कमी देखी गई है। 5 साल पहले तक अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम में इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स के एनरोलमेंट के मामले में तीसरे नंबर पर आता था। पिछले 5 सालों में ये प्रोग्राम नेगेटिव ग्रोथ रेट के साथ चौथे नंबर पर आ गया है। गौरतलब है कि भारतीय इंजीनियर्स दुनिया के सबसे पावरफुल सीईओज में शामिल हैं। हालांकि भारत की बीटेक और बीई की डिग्री ने बीते कुछ सालों में अपना चार्म खो दिया है। इसकी मुख्य वजह इंजीनियरिंग कॉलेजेस में अपडेटेड करिकुलम की कमी और खराब स्टूडेंट फैकल्टी रेशियो को माना जाता है। IT industry में बूम आने से देश में इंजीनियरिंग कॉलेज की संख्या मशरूम की तरह बढ़ी, लेकिन ये कॉलेज इंजीनियरिंग की अवसंरचना से कोसों दूर थे, जिसका नतीजा देश के साथ साथ तमाम इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स ने भुगता। इन कॉलेजेस में लर्निंग प्रोसेस थियरी बेस्ड है, जिसमें इंडस्ट्री की जरूरतों का ध्यान नहीं रखा जाता। आईआईटी, एनआईटी और कुछ प्राइवेट इंजीनियरिंग कॉलेजेस को छोड़कर देश के इंजीनियरिंग कॉलेज स्टूडेंट्स को जॉब रेडी नहीं कर सके। हालिया एक रिपोर्ट के मुताबिक इंजीनियर्स ग्रुप डी लेवल की जॉब्स के लिए भी अप्लाई कर रहे हैं, जिसमें योग्यता केवल 12वीं पास मांगी गई थी। इंजीनियरिंग एजुकेशन की गुणवत्ता बढ़ाने के लिए भारत सरकार TEQIP यानी technical education quality improvement programme भी चला रही है। 2023 में एक मुद्दा जो खूब चर्चा में रहा वो था धर्मांतरण। इसे लेकर सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका पेश की गई थी। याचिका में जबरदस्ती धर्मांतरण को इंडियन पीनल कोड के तहत एक अलग कैटेगरी में शामिल करने की मांग की गई थी।
हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने इसे खारिज कर दिया। इससे पहले Citizens for Justice and Peace नाम के एनजीओ ने कोर्ट में विभिन्न राज्यों के रिलीजियस कन्वर्जन लॉज को लेकर आपत्ति जाहिर की थी। 2017 के बाद बीजेपी शासित कई राज्यों में धर्मांतरण कानून को लेकर सख्ती की गई है। उत्तर प्रदेश ने धर्मांतरण विरोधी कानून पारित किया है। वहीं मध्य प्रदेश ने अपने 1968 के कानून में संशोधन किया है। इन कानूनों को चुनौती भारतीय संविधान के अनुच्छेद 25, 21 और 14 के आधार पर दी जाती है। स्वतंत्रता के बाद ओडिशा पहला राज्य था जिसने धर्मांतरण को रोकने के लिए कानून लागू किया था। आज का ओडिशा उस समय का उड़ीसा। बाद में यही कानून अन्य राज्यों के लिए मॉडल बन गया। शुरुआत में हम जिस याचिका की बात कर रहे थे उस याचिका का मकसद था कि इस मामले को विधि आयोग को सौंपा जाए, जिससे विधि आयोग इसे भारत के कानूनों में कोडिफाई करने की सिफारिश कर सके। आपको बता दें कि विधि आयोग एक गैर सांविधिक संस्था है। इसे भारत सरकार द्वारा जारी एक नोटिफिकेशन के जरिए गठित किया जाता है। विधि आयोग कानून मंत्रालय द्वारा मुहैया कराए गए टर्म्स ऑफ रेफरेंस को आधार बनाकर तमाम कानूनों पर रिसर्च करके अपनी रिपोर्ट पेश करता है। केंद्र सरकार ने नवंबर 2022 में 22वें विधि आयोग का गठन किया है। कर्नाटक हाईकोर्ट के रिटायर मुख्य न्यायाधीश ऋतुराज अवस्थी को इसका अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। बीजेपी के केंद्र की सत्ता में काबिज होने के बाद एक इशू जिस पर लगातार बहस होती रही है वो है पंथ निरपेक्षता, और 2023 का साल भी इससे अछूता नहीं रहा। 2023 के शुरुआती महीने में ही सुप्रीम कोर्ट ने हेट क्राइम और सेकुलरिज्म यानी पंथ निरपेक्षता को लेकर बड़ा बयान दिया। कोर्ट ने कहा, the state and society can not ignore hate crime for one day, it may come knocking on their doors. मतलब ये कि आज अगर हम नफरत पर आधारित अपराधों को सिर्फ इसलिए इग्नोर कर दें कि वो हमारे साथ नहीं हुआ या हम पीड़ित नहीं हैं, तो कल वो हमारे साथ भी हो सकता है, क्योंकि आज हम उसके खिलाफ खड़े नहीं हो रहे। कोर्ट का ये बयान नफरत आधारित हिंसा के एक मामले पर आया। कोर्ट के मुताबिक नफरत आधारित अपराधों का समाधान तभी हो सकता है जब राज्य इसे समस्या के तौर पर स्वीकार करे। कोर्ट ने कहा कि अल्पसंख्यक हों या बहुसंख्यक, इंसान होने के नाते कुछ अधिकार सबके समान हैं। इससे कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए कि व्यक्ति किस धर्म का पालन करता है। गौरतलब है कि भारतीय संविधान की प्रस्तावना देश को एक पंथ निरपेक्ष राज्य घोषित करती है। 42वें संविधान संशोधन के जरिए प्रस्तावना में तीन शब्द सोशलिस्ट यानी समाजवादी, सेकुलर यानी पंथ निरपेक्ष और इंटीग्रिटी यानी अखंडता जोड़े गए थे। प्रस्तावना में सॉवरेन डेमोक्रेटिक रिपब्लिक को sovereign socialist secular democratic republic और यूनिटी ऑफ the nation को unity and integrity of the nation से प्रतिस्थापित किया गया था। पंथ निरपेक्ष होने से मतलब है कि देश का आधिकारिक तौर पर कोई धर्म नहीं होता, लेकिन लोगों को किसी भी धर्म को मानने की पूरी आजादी होती है। सरकार सभी धर्मों और मान्यताओं को समान रूप से सम्मान देती है।
चलिए आगे बढ़ें। तुर्की में एक कहावत है, दोस्त करा गुंदे बेल्ली ओलूर, मतलब ये कि जरूरत के वक्त एक दोस्त ही दोस्त के काम आता है। भारत ने इस कहावत पर खरा उतरते हुए तुर्की में आई भूकंप आपदा के बाद सहायता भेजी। भारत की तरफ से आर्मी मेडिकल टीम और एनडीआरएफ यानी नेशनल डिजास्टर रिस्पांस फोर्स को तुर्की भेजा गया था। इससे पहले एनडीआरएफ 2011 में आए जापान भूकंप और 2015 के नेपाल भूकंप के दौरान ऐसे ऑपरेशंस कर चुकी है। 1999 में ओडिशा के सुपर साइक्लोन, 2001 के गुजरात भूकंप और 2004 के सुनामी के बाद देश में आपदा प्रबंधन योजना की जरूरत महसूस की गई थी। इसी के बाद दिसंबर 2005 में आपदा प्रबंधन अधिनियम 2005 लागू किया गया। इस एक्ट के तहत एनडीएमए यानी राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण का गठन किया गया। इसके अध्यक्ष होते हैं प्रधानमंत्री। आपदा प्रबंधन अधिनियम 2005 में ही एनडीआरएफ का प्रावधान किया गया था। इसका गठन प्राकृतिक और मानव निर्मित आपदा के समय विशेषीकृत रिस्पॉन्स करने के लिए किया गया है। 2006 में एनडीआरएफ का गठन 8 बटालियंस के साथ किया गया था। वर्तमान में इसमें 15 बटालियंस हैं, जिसमें personnels, CISF, BSF, CRPF, ITBP, SSB और असम राइफल्स से लिए जाते हैं। एनडीआरएफ एक यूनिक फोर्स के तौर पर गृह मंत्रालय के अधीन काम करती है। इसका कमांड और कंट्रोल डायरेक्टर जनरल एनडीआरएफ के पास होता है। जब से भारत आजाद हुआ है, एक बात जो लगातार उठती रही है वो राज्यों का विभाजन करके अलग राज्यों के गठन की बात। क्षेत्रीय आकांक्षाओं के मद्देनजर सरकारें ऐसा करती भी रही हैं। 2023 में उत्तर पूर्वी राज्य त्रिपुरा से ग्रेटर त्रिपुरा लैंड की मांग की खबर चर्चा में थी। त्रिपुरा की नई बनी राजनीतिक पार्टी तिपरा यानी Tipraha indigenous progressive regional alliance Motha का गठन ग्रेटर त्रिपुरा लैंड की मांग को आधार बनाकर ही किया गया है। ग्रेटर त्रिपुरा लैंड तिपरा मोथा की कोर मांग है। इसका मकसद त्रिपुरा के इंडिजिनस लोगों को संविधान के मुताबिक उनके अधिकार दिलवाना है। इसके मुताबिक संविधान के अनुच्छेद 2 और 3 के तहत त्रिपुरा की 19 इंडिजिनस ट्राइब्स के लिए अलग राज्य का गठन करना है। संविधान के अनुच्छेद 2 और 3 का मकसद लगभग एक है, लेकिन इनके बीच के बारीक अंतर को समझना जरूरी है। आपको बता दें, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 2 के मुताबिक संसद विधि द्वारा ऐसे टर्म्स और कंडीशंस पर जिन्हें वो ठीक समझे नए राज्यों का संघ में प्रवेश करा सकती है। वहीं अनुच्छेद 3 के मुताबिक संसद नए राज्यों का गठन मौजूदा राज्यों के क्षेत्रफल, सीमा या फिर नामों में परिवर्तन कर सकती है। संसद मौजूदा राज्यों का क्षेत्रफल घटा या फिर बढ़ा सकती है। चलिए आगे बढ़ें। अगर आपसे भारत के संविधान की कोई एक ऐसी विशेषता बताने को कहा जाए जो लोकतंत्र के लिहाज से अहम है, मेरे हिसाब से न्यायिक समीक्षा एक ऐसी विशेषता है जिसके बिना लोकतंत्र लोकतंत्र नहीं बन सकता। 2023 में सुप्रीम कोर्ट ने एक 9 पेज का आदेश जारी किया था। इसके मुताबिक अगर कॉलेजियम ने किसी जज को संवैधानिक कोर्ट में नियुक्त करना तय किया है तो अब इसे न्यायिक समीक्षा के दायरे में नहीं लाया जा सकता। कहने का मतलब ये कि कोर्ट की न्यायिक समीक्षा की शक्ति कॉलेजियम के निर्णय को रिकंसीडर करने के लिए नहीं कह सकती। न्यायिक समीक्षा की शक्ति के तहत सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट किसी कानून को संविधान का उल्लंघन करने पर रद्द कर सकते हैं। न्यायिक समीक्षा की शक्ति संविधान के अनुच्छेद 13 से मिलती है। भारतीय संविधान में इसे यूएसए यानी अमेरिका के संविधान से अपनाया गया है। न्यायिक समीक्षा की अवधारणा की उत्पत्ति ही यूएसए से हुई है। इसकी उत्पत्ति पहली बार मार्बरी बनाम मेडिसिन मामले में हुई थी। गौरतलब है कि शक्ति के पृथक्करण के सिद्धांत के मुताबिक लोकतंत्र का हर स्तंभ, कार्यपालिका, विधायिका और न्यायपालिका अपने कार्यों को अलग अलग और अलग संस्था के तौर पर करें। भारत में कार्यपालिका नीतिगत निर्णयों और कानूनों को लागू करने के लिए जिम्मेदार है। विधायिका कानूनों का निर्माण करती है। न्यायपालिका विवादों को सुलझाने के लिए जिम्मेदार है। शक्ति के पृथक्करण का सिद्धांत भारतीय संविधान के मूलभूत सिद्धांत का हिस्सा है। इसका मतलब हुआ कि ऐसा कोई कानून या संशोधन पारित नहीं किया जा सकता जो इस सिद्धांत को सीमित करता हो। सभी संस्थाएं आपस में एक दूसरे पर चेक रखती हैं, लेकिन एक दूसरे के कार्यों में हस्तक्षेप नहीं करती। न्यायपालिका न्यायिक समीक्षा के जरिए कार्यपालिका और विधायिका पर नियंत्रण करती है। विधायिका कार्यपालिका के कार्यों की समीक्षा करती है। चलिए बढ़ें एक और खबर की तरफ। मद्रास हाई कोर्ट में एल विक्टोरिया गौरी की नियुक्ति पर विवाद देखने को मिला था। गौरतलब है कि कॉलेजियम ने विक्टोरिया गौरी को हाई कोर्ट में प्रमोट करने की सिफारिश की थी। हालांकि इस नियुक्ति पर विवाद शुरू हुआ जब मद्रास हाई कोर्ट के वकीलों ने उन पर नफरती भाषण देने का आरोप लगाया। साथ ही भारत के मुख्य न्यायाधीश से सिफारिश को वापस लेने की मांग की गई। सुप्रीम कोर्ट ने इसमें हस्तक्षेप करने से इनकार कर दिया था। साथ ही साफ किया था कि एक उम्मीदवार की राजनीतिक संबद्धता या उनके विचारों की सार्वजनिक अभिव्यक्ति न्यायाधीश के रूप में उनके काम को प्रभावित नहीं करती। उसके बाद विक्टोरिया गौरी ने मद्रास हाईकोर्ट के एक अतिरिक्त न्यायाधीश के रूप में शपथ ली। इसके बाद विशेषज्ञों ने चिंता जाहिर की। दरअसल हाईकोर्ट के जजों की शपथ का वर्णन संविधान की अनुसूची 3 में किया गया है। अनुसूची 3 के मुताबिक हाईकोर्ट के जज की शपथ में कहा जाता है कि वे बिना किसी पक्षपात के न्याय करेंगे। ये शपथ हाईकोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के जजेस के लिए यूनिक है। वे संविधान के प्रहरी माने जाते हैं। इसी के मद्देनजर विशेषज्ञों का सवाल है कि धार्मिक कट्टरता दिखाने वाला व्यक्ति इस शपथ का निर्वहन कैसे कर पाएगा। आपको बता दें, संविधान की अनुसूची 3 में संघीय मंत्री, संसद के निर्वाचन के अभ्यर्थी, संसद सदस्य, उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश, कैग, किसी राज्य के मंत्री, राज्य विधानमंडल के निर्वाचन के लिए अभ्यर्थी, राज्य विधानमंडल के सदस्य और उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की शपथ का प्रारूप दिया गया है। यहाँ ध्यान रखना है कि राष्ट्रपति की शपथ का प्रारूप अनुसूची 3 में नहीं दिया गया है।
आइए अगली खबर की तरफ रुख करें। 12वें विश्व हिंदी सम्मेलन का आयोजन फिजी में 15 से 17 फरवरी 2023 के दौरान किया गया था। विश्व हिंदी सम्मेलन की परिकल्पना राष्ट्रभाषा प्रचार समिति वर्धा द्वारा 1973 में की गई थी। इसके बाद 1975 में तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने विश्व हिंदी सम्मेलन की शुरुआत की। पहला विश्व हिंदी सम्मेलन नागपुर में आयोजित हुआ। इस दौरान मॉरिशस के तत्कालीन प्रधानमंत्री सर शिव सागर राम गुलाम ने विश्व स्तर पर हिंदी संबंधित गतिविधियों के समन्वयन के लिए एक संस्था की स्थापना का विचार रखा। लगातार कई विश्व हिंदी सम्मेलनों में मंथन के बाद मॉरिशस में विश्व हिंदी सचिवालय स्थापित करने पर भारत और मॉरिशस की सरकारों के बीच सहमति बनी। दोनों सरकारों के बीच समझौते पर हस्ताक्षर किए गए। मॉरिशस की विधानसभा में अधिनियम पारित किया गया। 11 फरवरी 2008 को विश्व हिंदी सचिवालय ने आधिकारिक तौर पर काम करना शुरू किया। सचिवालय का मुख्य मकसद एक अंतर्राष्ट्रीय भाषा के रूप में हिंदी का प्रचार करना है। साथ ही हिंदी को संयुक्त राष्ट्र संघ की आधिकारिक भाषा बनाने के लिए एक वैश्विक मंच तैयार करना है। आपको बता दें कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद 343 के मुताबिक संघ की आधिकारिक भाषा हिंदी देवनागरी लिपि में होगी। वहीं संविधान के अनुच्छेद 351 में केंद्र सरकार का यह कर्तव्य होगा कि वह हिंदी को बढ़ावा दे। हिंदी भारत की आधिकारिक भाषा है। भारत के अलावा 7 अन्य देशों में हिंदी का इस्तेमाल मातृभाषा के तौर पर किया जाता है। इन देशों में Fiji, New Zealand, Singapore, Jamaica, Trinidad and Tobago, Mauritius और फ्रेंच गुयाना है। इस साल यूनियन कैबिनेट ने centrally sponsored vibrant village programme को मंजूरी भी दी। इस योजना को वित्त वर्ष 2022-23 से 2025-26 के लिए मंजूरी दी गई। इस कार्यक्रम के तहत देश की उत्तरी सीमा से सटे गांवों में व्यापक विकास कार्यों को अंजाम दिया जाएगा। इस योजना में राज्य अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड और संघ शासित प्रदेश लद्दाख शामिल हैं। कार्यक्रम के पहले चरण में 662 गांवों में रोजगार के अवसर सृजित किए जाएंगे, जिससे स्थानीय जनसंख्या का प्रवासन रुक सके। लोगों का प्रवासन रुकने से सीमावर्ती क्षेत्रों की सुरक्षा में भी इजाफा होगा। गांव के स्तर पर स्थानीय प्राकृतिक और मानवीय संसाधनों की पहचान की जाएगी। इन्हें हब एंड स्पोक मॉडल पर विकसित किया जाएगा। सीमावर्ती इन राज्यों में अवसंरचना विकास और रोजगार के अवसर सृजित किए जाएंगे। वाइब्रेंट विलेज एक्शन प्लान को जिला प्रशासन द्वारा ग्राम पंचायत की मदद से तैयार किया जाएगा। वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम की घोषणा बजट स्पीच 2022 में की गई थी। इसमें साफ किया गया है कि कार्यक्रम की overlapping border area development programme के साथ नहीं होगी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 16 फरवरी को जल जन अभियान का शुभारंभ वर्चुअली किया था। इसकी शुरुआत राजस्थान के सिरोही जिले में आबू रोड से की गई थी। इस राष्ट्रव्यापी कैंपेन का संचालन ब्रह्म कुमारी संगठन और जल शक्ति मंत्रालय के द्वारा किया जा रहा है। इसके तहत 8 महीनों के भीतर देश भर के 5000 से ज्यादा जल निकायों को संरक्षित किया जाना था। साथ ही नए जल निकायों का गठन भी किया जाना था। इसके कैंपेन में 10 करोड़ लोगों तक पहुंच बनाने का लक्ष्य रखा गया है। इसमें माना गया है कि जन चेतना का विकास करके ही जल संरक्षण के लक्ष्य को हासिल किया जा सकता है। प्रजापिता ब्रह्म कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय को ब्रह्म कुमारीज के नाम से जाना जाता है। भारत में इसका गठन साल 1936 में ब्रह्म बाबा के द्वारा किया गया था। इसका अंतर्राष्ट्रीय मुख्यालय राजस्थान के माउंट आबू में है। भारत से बाहर ब्रह्म कुमारीज का प्रचार प्रसार साल 1971 से हुआ। इसके सेंटर्स 120 से ज्यादा देशों में मौजूद हैं। इसका मकसद लोगों को आध्यात्मिक ज्ञान से रूबरू कराना है। इसमें मेडिटेशन और अध्ययन जैसी गतिविधियां की जाती हैं। आपको बता दें कि जल शक्ति मंत्रालय द्वारा जल जीवन मिशन योजना भी चलाई जा रही है। इसका मकसद देश के सभी ग्रामीण घरों में नल कनेक्शन के जरिए 2024 तक पीने का साफ पानी पहुंचाना है। इसे 15 अगस्त 2019 को लॉन्च किया गया था। चलिए अब अगली खबर देख लेते हैं। फरवरी 2023 में कैबिनेट कमेटी ऑन अपॉइंटमेंट्स ने BVR Subramaniam को नीति आयोग का CEO नियुक्त किया। National Institute for Transforming India यानी राष्ट्रीय भारत परिवर्तन संस्था को नीति आयोग भी कहा जाता है। इसका गठन 1 जनवरी 2015 को किया गया था। नीति आयोग भारत सरकार का प्रमुख नीतिगत थिंक टैंक है। यह दिशात्मक और नीतिगत इनपुट प्रदान करता है। इसे योजना आयोग के स्थान पर लाया गया था। DMEO यानी Development Monitoring and Evaluation Office NITI Aayog का अटैच्ड ऑफिस है। इसका गठन 18 सितंबर 2015 को हुआ। इसका मकसद सरकार की योजनाओं, पहलों और कार्यक्रमों के लागू होने को मॉनिटर करना है। NILERD यानी National Institute for Labour Economics Research and Development NITI Aayog के तहत एक स्वायत्त संस्थान है। यह अपनी तरह का देश में इकलौता संस्थान है। इसका गठन भारत सरकार द्वारा 1962 में किया गया था। आपको बता दें कि नीति आयोग के अध्यक्ष प्रधानमंत्री होते हैं। इसके उपाध्यक्ष सुमन बेरी हैं। अभी कुछ दिनों पहले केंद्रीय महिला एवं बाल विकास मंत्री स्मृति ईरानी का मेंस्ट्रुअल पेन लीव पर दिया गया बयान बड़ा चर्चा में रहा। इस पूरी बहस को हमने एनिमेशन वीडियो की सीरीज में भी कवर किया है, आप उसे देख सकते हैं। 2023 की शुरुआत में सुप्रीम कोर्ट ने सरकार से महिलाओं को मेंस्ट्रुअल पेन लीव देने के लिए पॉलिसी बनाने पर जोर दिया था। दरअसल एक याचिका में सुप्रीम कोर्ट से अपील की गई थी कि वह इस दिशा में सरकार को आदेश दे। कोर्ट का मानना है कि अगर इसके लिए कोई आदेश जारी कर दिया जाता है तो शायद इसका उल्टा असर भी पड़ सकता है। ऐसा भी हो सकता है कि इस तरह की छुट्टी के प्रावधान के चलते एम्प्लॉयर्स महिला कर्मचारियों को काम करने का मौका ही न दे। इसलिए बेहतर होगा कि या तो एम्प्लॉयर्स ही इसे अपने स्तर पर लागू करें या फिर सरकार इस पर कोई पॉलिसी बनाए। याचिका में बिहार और केरल के उदाहरण दिए गए। भारत में केवल दो ही राज्य ऐसे हैं जो महिलाओं को मेंस्ट्रुअल पेन लीव मुहैया कराते हैं। वैश्विक स्तर पर यूनाइटेड किंगडम, चीन, जापान, इंडोनेशिया, दक्षिण कोरिया और स्पेन जैसे देशों में इस तरह की छुट्टी की व्यवस्था की गई है। याचिका में 1961 के मातृत्व लाभ अधिनियम की धारा 14 का हवाला भी दिया गया था। इस धारा में प्रसूति संबंधी मामलों में जांच परख के लिए एक निरीक्षक की नियुक्ति का प्रावधान है। इसके अलावा सरकार ऐसे अधिकारियों की नियुक्ति भी कर सकती है जो इस कानून के पालन की निगरानी करेंगे। याचिका में बताया गया था कि भारत में किसी भी सरकार ने इस तरह का अभी तक कोई निरीक्षक नियुक्त नहीं किया है जो इस कानून के इम्प्लीमेंटेशन की जांच करे। आपको बता दें कि 1961 का यही कानून गर्भवती महिलाओं को पेड लीव देने की व्यवस्था करता है। चलिए अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं। कई बार कोई रिपोर्ट उतनी अहम नहीं होती, लेकिन जिस संस्था द्वारा वो जारी की जा रही होती है वो संस्था अहम होती है। इस खबर में हम बात कर रहे हैं डॉक्टर विवेक देबरॉय द्वारा जारी foundational literacy and numeracy report की। विवेक देबरॉय EACPM यानी economic advisory council to PM के अध्यक्ष हैं। ये रिपोर्ट IFC यानी इंस्टीट्यूट फॉर कॉम्पिटिटिवनेस के द्वारा तैयार की गई थी। इसमें शिक्षा में भाषा की भूमिका पर बात की गई है। रिपोर्ट के मुताबिक बच्चे जिस भाषा में सहज हों उन्हें उसी भाषा में शिक्षण मुहैया कराया जाना चाहिए। इससे लर्निंग में तेजी आती है। रिपोर्ट में निपुण भारत पहल को हाईलाइट किया गया था। निपुण से मतलब क्या है? निपुण से मतलब है national initiative for proficiency in reading with understanding and numeracy. गौरतलब है कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में साल 2025 तक प्राथमिक स्कूलों में universal foundational literacy and numeracy हासिल करने का लक्ष्य रखा गया है। शिक्षा मंत्रालय द्वारा इस लक्ष्य को हासिल करने के मकसद से ही निपुण भारत पहल शुरू की गई है। आपको बता दें कि EACPM एक स्वतंत्र संस्था है। इसका गठन आर्थिक और उससे जुड़े मुद्दों पर सलाह देने के मकसद से किया गया है। ये सरकार विशेष तौर पर प्रधानमंत्री को सलाह देने के लिए जिम्मेदार है। मनरेगा सरकार की एक ऐसी योजना है जो लागू होने के बाद से लगातार खबरों में रही है। इस योजना पर UPSC की परीक्षा में पहले भी सवाल पूछे गए हैं, आगे भी पूछे जाने की संभावना है। साल 2023 में मनरेगा में ऐप आधारित अटेंडेंस के चलते 100 दिन का विरोध प्रदर्शन किया गया था। सामाजिक कार्यकर्ता अरुणा रॉय के मुताबिक ये नया सिस्टम कानून को कमजोर बना रहा है। उनके मुताबिक इस कानून को हासिल करने के लिए लोगों ने 10 से 12 साल संघर्ष किया है। दरअसल ग्रामीणों को रोजगार देने वाला ये कानून ऐप आधारित व्यवस्था के चलते प्रभावित हो रहा है। कई बार नेटवर्क संबंधी समस्या के चलते ऐप काम नहीं करता और लोगों को पेमेंट का नुकसान उठाना पड़ता है। सरकार ने डिजिटल अटेंडेंस को मई 2021 से पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर शुरू किया था। तब 20 या उससे ज्यादा मजदूरों वाली साइट पर लागू किया गया था।
1 जनवरी 2023 से इसे यूनिवर्सल कर दिया गया। डिजिटल तौर पर अटेंडेंस NMMS यानी नेशनल मोबाइल मॉनिटरिंग सिस्टम के जरिए कैप्चर की जाती है। इसमें रियल टाइम मॉनिटरिंग के साथ जियो टैग्ड फोटोग्राफ अटैच की जा सकती है। जियो टैगिंग से मतलब क्या है? जियो टैगिंग से मतलब है किसी फोटो या वीडियो में जियोग्राफिक इंफॉर्मेशन जैसे अक्षांश और देशांतर की जानकारी जोड़ दी जाती है, जो कि लोकेशन की सही जानकारी मुहैया कराते हैं। गौरतलब है कि अरुणा रॉय एक सामाजिक कार्यकर्ता हैं। वे मजदूर किसान शक्ति संगठन के संस्थापक हैं। साथ ही उन्हें RTI act 2005 को लागू करवाने के लिए जाना जाता है। इसके अलावा उनकी भूमिका राइट टू वर्क कैंपेन में भी रही, जिसने फाइनली मनरेगा कानून को अस्तित्व में लाया। आपको बता दें कि मनरेगा के तहत एक वित्तीय वर्ष में हर ग्रामीण परिवार को न्यूनतम 100 दिनों का गारंटीड वेज एम्प्लॉयमेंट मुहैया कराया जाता है। ग्रामीण परिवार के वयस्क सदस्य अपनी इच्छा से अनस्किल्ड मैनुअल वर्क करने को राजी हों। मनरेगा के मुख्य मकसद हैं पंचायती राज संस्थानों को मजबूती प्रदान करना, सामाजिक समावेशन सुनिश्चित करना, गरीब परिवारों के लिए आजीविका के संसाधन मुहैया कराना। भारतीय संसद ने Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act को 23 अगस्त 2005 को पारित किया था। यह एक्ट लागू हुआ 2 फरवरी 2006 को। केंद्र सरकार ने पुंछी कमीशन पर राज्यों के विचार आमंत्रित किए। ये विचार इंटर स्टेट काउंसिल द्वारा रिव्यू करने के बाद मांगे गए हैं। 2017-18 में पुंछी कमीशन की रिपोर्ट को इंटर स्टेट काउंसिल के पास रिव्यू के लिए दिया गया था। अब 5 सालों के बाद राज्यों से इस पर विचार मांगे गए। पुंछी कमीशन को मनमोहन सिंह सरकार के समय अप्रैल 2007 में गठित किया गया था। इसे पूर्व CJI Madan Mohan Punchhi की अध्यक्षता में गठित किया गया। कमीशन के अन्य सदस्यों में धीरेन्द्र सिंह, विनोद कुमार दुग्गल, NR Madhav Menon और अमरेश बागची शामिल थे। कमीशन ने अपनी रिपोर्ट साल 2010 में सौंपी थी। इस कमीशन को केंद्र राज्य संबंधों से जुड़े विभिन्न पहलुओं पर रिपोर्ट सौंपने के लिए कहा गया था। इसमें सांप्रदायिक हिंसा, जातिगत हिंसा और अन्य सामाजिक विवाद के मसलों पर केंद्र की जिम्मेदारी जैसे मुद्दों को शामिल किया गया था। इसके अलावा कर और रिवर लिंकिंग जैसे मसलों को भी शामिल किया गया था। पुंछी कमीशन ने केंद्र राज्य संबंधों पर कई अहम सिफारिशें की थीं। इनमें से कुछ इस तरह हैं। राज्यपालों को 5 सालों के फिक्स्ड कार्यकाल देने की बात कही गई थी। इसके अलावा राज्यपालों को हटाने के लिए राष्ट्रपति की महाभियोग प्रक्रिया को अपनाने की बात कही गई थी। राज्यपाल की नियुक्ति जिस राज्य में की जा रही है वह उस राज्य से बाहर का व्यक्ति होना चाहिए। इसके अलावा वह व्यक्ति स्थानीय राजनीति में इन्वॉल्व नहीं होना चाहिए। राष्ट्रपति शासन के समय बोम्मई मामले में गाइडलाइंस को ध्यान में रखा जाना चाहिए।
2014 में जब नरेंद्र मोदी सरकार सत्ता में आई तो उन्होंने कुछ बेहद जरूरी और अहम फैसले लिए। उनमें से एक था जेम का लॉन्च। 2023 में जीईएम की पहल स्वायत्त की सफलता को मनाने के लिए एक कार्यक्रम का आयोजन किया गया। स्वायत्त से मतलब है स्टार्टअप, विमेन और यूथ को जेम पर ट्रांजैक्शंस के जरिए बढ़ावा देना। गौरतलब है कि जेम पर 8.5 लाख सूक्ष्म और लघु उद्योग दर्ज हैं, जो कि सामाजिक और वित्तीय समावेशन को बढ़ावा देने का जरिया है। स्वायत्त को फरवरी 2019 में लॉन्च किया गया था। इसका मकसद विभिन्न वर्गों के विक्रेताओं को जेम पोर्टल पर लाना था। इस पोर्टल ने महिलाओं, दिव्यांगजनों और जनजातियों को अपनी वस्तुएं सीधे सरकार को बेचने का साधन मुहैया कराया है। जेम का मतलब है गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस। ये एक ऑनलाइन पोर्टल है जिस पर सरकारी विभाग, संस्थाएं, पीएसयू अपने जरूरत की वस्तुओं और सेवाओं की खरीद कर सकते हैं। यह पारदर्शिता और खरीद में आसानी को बढ़ावा देता है। इसे 9 अगस्त 2016 को वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय के द्वारा लॉन्च किया गया था। यह सरकार की मिनिमम गवर्नमेंट मैक्सिमम गवर्नेंस की अवधारणा पर आधारित है। चलिए अब मार्च की खबर देख लेते हैं। 8 मार्च को दुनिया भर में अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस का आयोजन किया गया था। साल 2023 में इसकी theme digital innovation and technology for gender equality रखी गई है। इस मौके पर यूनियन मिनिस्टर जितेंद्र सिंह ने एक पोर्टल लॉन्च किया था। ये रिसर्च के लिए ग्रांट्स और फंड मुहैया कराने के मकसद से लॉन्च किया गया था। इसका मकसद महिला वैज्ञानिकों को खास तौर पर रिसर्च के लिए ग्रांट मुहैया कराना है। ये पोर्टल CSIR की CSIR Aspire योजना के तहत लॉन्च किया गया है। CSIR यानी council of scientific and industrial research विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्रालय के तहत एक रिसर्च एंड डेवलपमेंट की संस्था है। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के इतिहास की बात करें तो साल 1975 में यूएन द्वारा इसे पहली बार मनाया गया था। अगर किसी देश के स्तर की बात करें तो यूएसए में महिला अधिकारों जैसे कि वोटिंग राइट्स, बेटर पे आदि को लेकर मूवमेंट चलाया जा रहा था। साल 1909 में यूएसए में सबसे पहले विमेंस डे का आयोजन किया गया। इसके बाद कई देशों ने इस परंपरा को निभाया। महिला अधिकारों की वकालत करने वाला यह दिन किसी एक संस्था या देश को बिलोंग नहीं करता। इस दिन का मकसद दुनिया की हर महिला के अधिकारों की बात करना है। 2016 में UPSC ने क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया पर सवाल पूछ लिया था। तब से ऐसी संस्थाएं जो बहुत चर्चा में नहीं रहती लेकिन देश की राजव्यवस्था में अहमियत रखती हैं, उन्हें एग्जाम के लिए कवर करना जरूरी हो गया। ऐसी ही एक संस्था है बार काउंसिल ऑफ इंडिया। 2023 में इसने rules for registration and regulation of foreign lawyers and foreign law firms in India 2022 जारी किया था।
इनमें विदेशी वकीलों को भी कुछ मामलों में भारत में प्रैक्टिस करने की इजाजत दी गई। इन मामलों में विदेशी कानून, अंतर्राष्ट्रीय विधिक मामले और मध्यस्थता संबंधी मुद्दे शामिल हैं। काउंसिल के मुताबिक ये फैसला भारत और विदेश दोनों के वकीलों के लिए फायदे का साबित होगा। भारत में विदेशी वकीलों की प्रैक्टिस सीमित और नियमित रहेगी। विदेशी वकील कोर्ट की सुनवाई में शामिल नहीं हो सकते, केवल विधिक सलाह मुहैया करा सकते हैं। नियमों के मुताबिक बार काउंसिल किसी देश से लॉयर्स को रजिस्टर करने की संख्या को सीमित भी कर सकती है। आपको बता दें, बार काउंसिल ऑफ इंडिया एक सांविधिक संस्था है। इसे संसद ने एडवोकेट्स एक्ट 1961 के तहत गठित किया था। इस अधिनियम के तहत काउंसिल के कार्य भी निर्धारित किए गए हैं। इन कार्यों को पूरा करने के मकसद से काउंसिल उपहार, डोनेशन और ग्रांट स्वीकार कर सकती है। बार काउंसिल ऑफ इंडिया वकीलों के हितों की रक्षा, कानूनी सुधार, वकीलों के लिए कोड ऑफ कंडक्ट तैयार करना और गरीबों को विधिक सहायता मुहैया कराने के लिए जिम्मेदार है। लंबे वक्त से कैपिटल पनिशमेंट भी चर्चा में रहा। 2023 में भी सुप्रीम कोर्ट ने कैपिटल पनिशमेंट के दौरान दी जाने वाली फांसी की सजा पर विचार करने के लिए केस को लिस्ट किया था। इस बहस में इस पर विचार किया जाता है कि हैंगिंग यानी फांसी पर लटकाए जाने के अलावा कोई और मानवीय और गरिमापूर्ण विकल्प हो सकता है। साल 2017 में इस मामले में एक PIL दायर की गई थी। PIL में CRPC की धारा 354(5) को चुनौती दी गई थी। इस धारा के मुताबिक जब किसी व्यक्ति को मौत की सजा सुनाई जाती है तो सजा देने के लिए उसे तब तक गले से फांसी पर लटकाया जाए जब तक वो मर न जाए। PIL में इसी प्रावधान को लेकर विरोध जताया गया। एक व्यक्ति जिसे मौत की सजा सुनाई गई है उसे फांसी पर लटकाए जाने का कष्ट नहीं देना चाहिए। इसका कोई और मानवीय विकल्प खोजा जा सकता है। तब केंद्र सरकार ने वर्तमान कानून को डिफेंड किया था, फांसी को ही मौत की सजा के लिए व्यावहारिक विकल्प बताया था। इस मामले में बच्चन सिंह बनाम पंजाब राज्य केस भी अहम है। इसमें सुप्रीम कोर्ट की संवैधानिक पीठ ने 4-1 की रूलिंग से डेथ सेंटेंस की संवैधानिकता को बरकरार रखा था। साल 2003 में विधि आयोग ने अपनी रिपोर्ट में CRPC की धारा 354(5) में बदलाव की बात कही थी। साथ ही मौत की सजा के लिए घातक इंजेक्शन की सिफारिश की थी। एमनेस्टी इंटरनेशनल के मुताबिक दुनिया में 55 देश ऐसे हैं जहां मौत की सजा दी जाती है। इनमें भी फांसी द्वारा मौत की सजा सबसे प्रचलित तरीका है। कुछ देशों में अन्य तरीके भी हैं। USA में घातक इंजेक्शन और इलेक्ट्रोक्यूशन यानी करंट के द्वारा मौत की सजा जैसे तरीके अपनाए जाते हैं। चीन में फायरिंग दस्ते द्वारा मौत, तो सऊदी अरब में सिर को धड़ से अलग करके मौत की सजा दी जाती है। मार्च 2023 में राजनीतिक गलियारों से एक अहम खबर आई, वो थी वायनाड से लोकसभा सांसद राहुल गांधी की सदस्यता का निलंबन। हालांकि अगस्त 2023 में सुप्रीम कोर्ट ने इस निलंबन को कैंसिल कर दिया। दरअसल राहुल गांधी को मानहानि के एक मामले में सूरत सेशन कोर्ट द्वारा 2 साल की सजा सुनाई गई थी। राहुल गांधी ने 2019 में लोकसभा चुनावों के दौरान मोदी सरनेम को लेकर विवादित टिप्पणी की थी। इस टिप्पणी को लेकर राहुल गांधी के खिलाफ IPC यानी भारतीय दंड संहिता की धारा 499 और 500 के तहत गुजरात के सूरत में केस दर्ज किया गया था।
असल में भारतीय दंड संहिता की धारा 499 आपराधिक मानहानि के मामलों में अधिकतम 2 साल की सजा का प्रावधान करता है। बहरहाल अयोग्यता की बात करें तो किसी अपराध के लिए दोषी ठहराए गए सांसद को 2 मामलों में अयोग्य माना जा सकता है। पहला यह कि दोषी ठहराया गया अपराध 1951 के RPA यानी जन प्रतिनिधित्व अधिनियम की धारा 8(1) में सूचीबद्ध हो। इस धारा में कुछ विशेष अपराध शामिल हैं, जैसे दो समूहों के बीच दुश्मनी को बढ़ावा देना, रिश्वतखोरी और चुनाव में भ्रष्ट आचरण आदि। मगर मानहानि का मामला इस सूची में शामिल नहीं है। वहीं दूसरे मामले में जन प्रतिनिधित्व अधिनियम 1951 की धारा 8(3) के अनुसार अयोग्य माना जा सकता है। इस धारा के मुताबिक 2 या उससे अधिक साल की सजा पाने वाले विधायिका के सदस्य सदन की सदस्यता रखने से अयोग्य हो जाते हैं। इसी कानून की धारा 8(4) ये भी प्रावधान करता है कि दोष सिद्धि की तारीख से अयोग्यता 3 महीने बीत जाने के बाद प्रभावी होगी, क्योंकि इस अवधि के भीतर दोषी संसद सदस्य उच्च न्यायालय के समक्ष सजा के खिलाफ अपील दायर कर सकते हैं। हालांकि इस प्रावधान को सुप्रीम कोर्ट ने 2013 के लिली थॉमस बनाम यूनियन ऑफ इंडिया के फैसले में असंवैधानिक घोषित कर दिया था। चलिए आगे बढ़ें। एफिनिटी टेस्ट भी इस साल खबरों में रहा। सुप्रीम कोर्ट ने अपने एक फैसले में कहा कि एफिनिटी टेस्ट या आत्मीयता परीक्षण जाति के दावे में लिटमस टेस्ट नहीं हो सकता। यहाँ लिटमस टेस्ट से मतलब है अंतिम निर्णय के लिए किए जा रहे परीक्षण से। कोर्ट के मुताबिक जाति या जनजाति के दावे वाले हर मामले में एफिनिटी टेस्ट को अनिवार्य नहीं किया जा सकता। एफिनिटी टेस्ट में किसी जाति या जनजाति के परंपरागत रीति रिवाजों, देवी देवताओं के बारे में जानकारी, विवाह मृत्यु से संबंधित रिवाजों पर एक रिपोर्ट तैयार की जाती है। जो व्यक्ति जिस भी जाति या जनजाति का दावा कर रहा होता है उसे इनसे जुड़ी जानकारी होनी चाहिए। कोर्ट का कहना है ऐसा हो सकता है कि कोई व्यक्ति संबंधित जाति या जनजाति से संबंधित ना हो, फिर भी उसे जानकारी हो। वहीं दूसरी ओर कोई व्यक्ति लंबे वक्त से शहरी क्षेत्र में रह रहा हो, इन परंपराओं से दूर हो, तो उसकी जानकारी सीमित हो सकती है। ऐसे में एफिनिटी टेस्ट को इन दावों के परीक्षण का आधार नहीं बनाया जाना चाहिए। आपको बता दें, शिल्पा विष्णु ठाकुर बनाम महाराष्ट्र सरकार मामले में बॉम्बे हाई कोर्ट ने एफिनिटी टेस्ट को अनिवार्य माना था। चलिए अब साल 2023 के अप्रैल में दाखिल होते हैं। अप्रैल की शुरुआत में ही सीबीआई का स्थापना दिवस मनाया गया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नई दिल्ली में सीबीआई के डायमंड जुबली समारोह का शुभारंभ किया था। इस समारोह के अवसर पर पोस्टल स्टाम्प भी जारी किया गया। साथ ही सीबीआई के पुणे, नागपुर और शिलोंग में तैयार हुए ऑफिस का भी शुभारंभ हुआ। डायमंड जुबली का आयोजन 60 साल पूरे होने पर किया जाता है। सीबीआई का गठन 1 अप्रैल 1963 को गृह मंत्रालय के एक संकल्प के द्वारा किया गया था। इसका गठन संथानम आयोग की सिफारिश पर किया गया था। वर्तमान में CBI department of personnel, ministry of personnel, pension and public grievances के तहत कार्यरत है। सीबीआई देश की टॉप इन्वेस्टिगेटिव एजेंसी है। इसके पास गंभीर मामलों का इन्वेस्टिगेशन करने और देश के पुलिस बलों को भ्रष्टाचार से लड़ने में लीडरशिप मुहैया कराने की दोहरी जिम्मेदारी है। सीबीआई में क्राइम के लिए 3 डिवीजन तैयार किए गए हैं। इनमें anti corruption division, economic offences division, special crimes division शामिल हैं। यह कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी नहीं है। इसे शक्ति दिल्ली विशेष पुलिस स्थापना अधिनियम 1946 से मिलती है। इसके मुख्य काम है केंद्र सरकार के कर्मचारियों के भ्रष्टाचार, रिश्वतखोरी और दुराचार आदि मामलों की जांच करना। इसके अलावा राज्य सरकार के अनुरोध पर किसी सार्वजनिक महत्व के मामले की जांच करना। साथ ही यह भ्रष्टाचार निरोधक एजेंसियों तथा विभिन्न राज्य पुलिस बलों के बीच समन्वय स्थापित करने का काम भी करती है। सीबीआई भारत में इंटरपोल के नेशनल सेंट्रल ब्यूरो के रूप में भी कार्य करती है। इधर 3 अप्रैल को राज्यसभा दिवस मनाया गया था। 3 अप्रैल 1952 को राज्यसभा अस्तित्व में आई थी। 1952 में ही राज्यसभा के तत्कालीन सभापति सर्वपल्ली राधाकृष्णन ने काउंसिल ऑफ स्टेट के हिंदी नाम राज्यसभा की घोषणा की थी। राज्यसभा का गठन एक रिव्यू हाउस के तौर पर हुआ था, जो लोकसभा द्वारा पास किए गए प्रस्तावों की जांच करता है। यह एक स्थायी सदन है और हर 2 साल पर 1/3 सदस्य इसमें रिटायर हो जाते हैं, बदल जाते हैं। इसके लिए एक चुनाव प्रक्रिया है जिसका पालन करते हुए राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव होता है। राज्यसभा के सदस्यों को राज्यों के प्रतिनिधि के तौर पर चुना जाता है। वर्तमान में इस सदन में 245 सदस्य हैं, जिनमें से 233 सदस्यों का निर्वाचन और 12 सदस्यों को राष्ट्रपति मनोनीत करते हैं। मनोनीत होने वाले सदस्य साहित्य, विज्ञान, कला, समाज सेवा जैसे क्षेत्रों से आते हैं। निर्वाचित सदस्यों का चुनाव राज्य विधानसभा के निर्वाचित सदस्य करते हैं। संविधान के अनुच्छेद 84 में इसके सदस्यों के चुनाव की चर्चा है। चुनाव आनुपातिक प्रतिनिधित्व पद्धति के अनुसार एकल संक्रमणीय मत के द्वारा होता है। राज्यसभा की स्थापना भारतीय लोकतंत्र को अधिक समावेशी, सहभागितापूर्ण और विकासशील बनाने के मकसद से की गई थी। संविधान सभा में जब इस सदन के अस्तित्व पर बहस चल रही थी तो इसके पक्ष में दलील दी गई कि यह सदन राज्यों के पक्ष को मजबूती से रखने में सहायक होगा। इस द्विसदनीय व्यवस्था को चेक एंड बैलेंस थियरी के अनुसार भारत की लोकतांत्रिक व्यवस्था के लिए जरूरी माना गया। अगर लोकसभा किसी बिल को जल्दबाजी में पारित कर देती है तो राज्यसभा उस पर व्यापक चर्चा करती है। संसद का उच्च सदन लोकसभा के निर्णयों की समीक्षा करने और सत्ता के निरंकुशता वाले निर्णयों पर अंकुश लगाने के लिए जाना जाता है। अब बढ़ते हैं एक और जरूरी खबर की तरफ। 2023 में आम आदमी पार्टी को राष्ट्रीय राजनीतिक दल का दर्जा हासिल हो गया है। वहीं Trinamool Congress, Communist Party of India और नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी से ये दर्जा छिन भी गया है। इसी के साथ देश में वर्तमान में केवल 6 राजनीतिक दलों को ही राष्ट्रीय राजनीतिक दल का दर्जा प्राप्त है। इनमें बीजेपी यानी Bharatiya Janata Party, Indian National Congress, National People's Party, CPM, Bahujan Samaj party और आम आदमी पार्टी शामिल है। सरल शब्दों में राष्ट्रीय पार्टी होने से मतलब है जिसकी पहुंच राष्ट्रीय स्तर तक हो। इसके उलट क्षेत्रीय पार्टी की पहुंच एक राज्य या क्षेत्र तक सीमित होती है। चुनाव आयोग ने राष्ट्रीय पार्टी के लिए कुछ शर्तें निर्धारित की हैं। ये शर्तें the election symbols reservation and allotment order 1968 के तहत हैं। इन शर्तों के मुताबिक यदि किसी पार्टी को लोकसभा या विधानसभा के आम चुनावों में 4 या उससे अधिक राज्यों में वैध मतों का 6% हासिल हुआ हो, साथ ही किसी राज्य या राज्यों में से लोकसभा में 4 सीट हासिल हुआ हो, या कोई दल लोकसभा में 2% सीट जीतता है, साथ ही ये सीट्स उसे 3 अलग अलग राज्यों में हासिल होती हैं, या यदि किसी दल को कम से कम 4 राज्यों में राज्य स्तरीय दल की मान्यता दी गई हो। आपको बता दें कि आम आदमी पार्टी को दिल्ली, गोवा, पंजाब और गुजरात में राज्य स्तरीय दल की मान्यता हासिल है। चलिए आगे बढ़ें। इसके बाद देखें खबरों में क्या आया। खबरों में आया इसके बाद राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग, अंबेडकर एसोसिएशन फॉर डेवलपमेंट द्वारा दायर की गई एक याचिका में इस तय अवधि के भीतर राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के अध्यक्ष, उपाध्यक्ष और सदस्य के पद पर नियुक्तियों की मांग की गई थी। सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र सरकार को राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग में मौजूद खाली पदों को जल्द भरने का आदेश दिया। हमारे लिए जानना जरूरी है कि राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग क्या है। यह एक संवैधानिक निकाय है। इसका गठन संविधान के अनुच्छेद 338 के तहत किया गया है। इसे अनुसूचित जातियों और एंग्लो इंडियन समुदायों के सामाजिक, शैक्षणिक, आर्थिक और सांस्कृतिक हितों को बढ़ावा देने के मकसद से स्थापित किया गया है। साथ ही यह आयोग इन समुदायों के खिलाफ हो रहे शोषण से भी इन्हें सुरक्षा प्रदान करता है। गौरतलब है कि मूल संविधान के अनुच्छेद 338 में अनुसूचित जातियों और जनजातियों के लिए एक विशेष अधिकारी की नियुक्ति का प्रावधान था। 1990 के 65वें संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा विशेष अधिकारी के बदले एक उच्च स्तरीय बहुसदस्यीय राष्ट्रीय अनुसूचित जाति एवं जनजाति आयोग की स्थापना की गई। फिर 2003 के 89वें संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा इस राष्ट्रीय आयोग को दो भागों में विभाजित कर दिया गया और अनुच्छेद 338 के तहत राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग और अनुच्छेद 338A के तहत राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग को स्थापित किया गया। अभी राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग में एक अध्यक्ष, एक उपाध्यक्ष और 3 अन्य सदस्य हैं। ये सभी राष्ट्रपति के हस्ताक्षर और मुहर लगे आदेश द्वारा नियुक्त किए जाते हैं। इनकी सेवा शर्तें और कार्यकाल भी राष्ट्रपति द्वारा ही तय किए जाते हैं। चलिए अब 17 अप्रैल का दिन था जब पहली लोकसभा के गठन के लिए 17 अप्रैल को याद किया गया, हर साल किया जाता है। 25 अक्टूबर 1951 से 21 फरवरी 1952 तक चले पहले आम चुनावों के बाद 17 अप्रैल 1952 को पहली लोकसभा गठित हुई थी। लोकसभा का पहला सत्र 13 मई 1952 को आयोजित किया गया था। पहली लोकसभा के स्पीकर जीवी मावलंकर थे। वहीं पहली लोकसभा के डेप्यूटी स्पीकर का पद अनंत शयनम अयंगर को हासिल हुआ था। लोकसभा नाम से स्पष्ट है, जनता की सभा। यह जनता द्वारा प्रत्यक्ष तौर पर चुने गए प्रतिनिधियों की सभा होती है। इसे लोकप्रिय सदन या फिर पॉपुलर चैम्बर के तौर पर भी जानते हैं। दरअसल वयस्क मताधिकार के आधार पर चुने गए प्रतिनिधियों से बनी सभा के कारण लोगों में इसकी पहचान लोकप्रिय सदन के तौर पर हुई है। संविधान में लोकसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या 552 तय की गई है। इसमें 530 सदस्य राज्यों से, वहीं 20 सदस्य संघ शासित प्रदेशों के होते हैं। 104वें संविधान संशोधन अधिनियम 2019 के लागू होने से पूर्व तक 2 सदस्य एंग्लो इंडियन कम्युनिटी से चुने जाते थे। राज्यों के प्रतिनिधि विभिन्न निर्वाचन क्षेत्रों से लोगों द्वारा प्रत्यक्ष तौर पर चुने जाते हैं। वोट देने की उम्र को 61वें संविधान संशोधन अधिनियम 1988 द्वारा 21 साल से घटाकर 18 साल कर दिया गया था। लोकसभा अधिकतम 5 सालों के लिए चुनी जाती है। आमतौर पर इसकी अवधि आम चुनाव के बाद हुई पहली बैठक से 5 साल के लिए होती है। हालांकि इसे 5 साल से पहले भी विघटित किया जा सकता है, यानी डिसॉल्व किया जा सकता है। इसका अधिकार राष्ट्रपति के पास है। इसे कोर्ट में चैलेंज नहीं किया जा सकता। ऐसा दो स्थितियों में होता है। पहला, प्रधानमंत्री राष्ट्रपति को डिसॉल्व करने की सलाह दें। दूसरा, यदि कोई दल या कोalition गवर्नमेंट न बना सके। इसके अलावा लोकसभा की अवधि इमरजेंसी यानी आपातकाल की स्थिति में एक बार में 1 साल तक बढ़ाई जा सकती है, लेकिन ये किसी भी स्थिति में आपातकाल खत्म होने के बाद 6 महीने की अवधि से ज्यादा नहीं हो सकता। तो चलिए इस ईयर एंड कंपाइलेशन में आज पॉलिटी में इतना ही रखते हैं, लेकिन इसका अगला भाग जल्दी ही आपके सामने होगा, उसका इंतजार कीजिए, क्योंकि अभी हम पहुंचे हैं 2023 के अप्रैल तक। अगले पार्ट में फिर बाकी खबरें आपको बताएंगे। अपना ख्याल रखिए, नमस्कार।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.